जय हिंद, नमस्कार सभी सैनिकों, पूर्व सैनिकों और फैमिली पेंशनर्स का मैं एक बार फिर स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में, जिसके जरिए मैं आप सबको आपसे जुड़ी हुई 62 ऐसी जानकारियां बताऊंगा जिनको आप सबको जानना बहुत ही ज़रूरी है। समय में बदलाव के साथ साथ नियमों और पॉलिसीज में हो रहे बदलाव के साथ हम सबको जुड़े रहना चाहिए। तो आइए आगे 15 से 20 मिनट हम इस वीडियो में हमारे से जुड़ी हुई बासठ ऐसी जानकारियों को जानेंगे जो कि एक एक जानकारी हम सब के लिए या फिर हमारे परिवार के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो रहने वाला है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और आपसे एक निवेदन कि आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर पहली बार आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो आइए ज़्यादा देरी ना करते हुए हम इन जानकारियों को समझना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे ECHS और Fixed Medical Allowance जो कि एक्स सर्विसमैन और उनके डिपेंडेंट्स को लागू है, उसके बारे में जानकारियां। सबसे पहले Fixed Medical Allowance at the rate rupees one hundred was introduced with effect from first December 1997। सबसे पहले सेना में जो Fixed Medical Allowance है वो 1 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे से लागू हुआ था और उस समय सौ रुपये हर महीने मिलता था। उसके बाद Fixed Medical Allowance एक हज़ार रुपये किया गया 1 जुलाई 2017 से। ECHS members not eligible for Medical Allowance, जो ECHS की मेंबरशिप ले चुके हैं उनको Fixed Medical Allowance लागू नहीं है। यदि किसी को मिल रहा है वो तुरंत बंद करवा ले। ECHS facility is now extended to the dependents of ex recruits boarded out are drawing Disability pension. ECHS की सुविधा उन रिक्रूट्स को भी लागू है जो ट्रेनिंग के दौरान इनवैलिड मेडिकल बोर्ड आउट हो चुके हैं। ECHS made compulsory for those discharge after first April 2003। 97 से लेके 2003 तक ECHS compulsory नहीं था, लेकिन 1 अप्रैल 2003 के बाद ECHS को सभी के लिए कंपलसरी कर दिया गया है। There is no fees for pre first January 96 pensioners to join this scheme, यानी 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से पहले कोई रिटायरमेंट आ चुके हैं वो ECHS में जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी हुई है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट ECHS की मेंबरशिप ले सकते हैं। इसके बाद 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेके 31 मार्च 2003 तक कोई रिटायरमेंट आए हैं वो ECHS में जुड़ना चाहते हैं तो आज की रेट के अनुसार उनको ECHS की मेंबरशिप पे करनी होगी।
29 December 2017 the rates of joining ECHS have been increased from recruit to havildar rank rupees 30,000 one time, from Naib Subedar to Hon.Capt and Equivalents rupees 67,000 per, uh, one time, and for all officers 1,20,000 one time subscription देना होता है ECHS की मेंबरशिप लेने के लिए। If you are having 32 KB ECHS individual white card, you must apply for change online. यदि आपके पास में अभी तक 32 KB का ECHS card है तो आपको ECHS की वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन इस कार्ड को चेंज करने की एप्लीकेशन डालनी होगी ताकि आपको 64 KB का ECHS card मिल सके जिसमें एक्स्ट्रा सुविधाएं मिलती है। If you are having temporary ECHS slip then follow up on new card, यानी आपके पास में अभी तक टेम्परेरी स्लिप ही है, आपको ECHS का 64 KB कार्ड अभी तक नहीं मिला है तो आप ECHS polyclinic में संपर्क करें और अपना नया कार्ड लेने के लिए उनको बताएं। If you are a member of ECHS, make sure that you are not paid fixed medical allowance. जैसा मैंने अभी पहले बताया, आप ECHS का मेंबर है तो आप इंश्योर करें कि आपके पेंशन के साथ एक हज़ार रुपये Fixed Medical Allowance नहीं आ रहा है। यदि आपको मिल रहा है तो आप बैंक को या SPARSH को या ECHS को लेटर लिखें कि मेरा Fixed Medical Allowance बंद कर दें, नहीं तो आपका ECHS card suspend हो सकता है। War disabled pensioners and widows are exempted from paying ECHS contribution. सबसे बड़ी बात, कोई भी युद्ध के दौरान हताहत हुआ हो या उनके विडोज हो तो उनको ECHS का कंट्रीब्यूशन देने की आवश्यकता नहीं है, उनको फ्री में मेंबरशिप मिलती है। If you are having old 16 KB red colour combined card, you have to change it. यदि अभी उससे 32 KB से पहले 16 KB भी चलता था, यदि वो कार्ड भी किसी के पास में है तो चेंज करके 64 KB card लेना जरूरी है। No Aadhaar data must be matched with ECHS card like name, date of birth, etc. So especially for dependents, keep rectified the Aadhaar and ECHS data match mismatched if any and must be mobile linked. From April 24, this system may be introduced in empanel hospital and ECHS polyclinic. यानी आपको आधार ऑथेंटिकेशन करना होगा। अप्रैल 24 से ये स्कीम कभी भी लागू हो सकती है, इसलिए जितने भी ECHS के लाभार्थी है, ECHS के बेनिफिशरीज के डिपेंडेंट्स हैं, उनको चाहिए कि अपना आधार में जो नाम, डेट ऑफ बर्थ वो ECHS card के जैसा ही हो। साथ ही साथ अपने आधार कार्ड के साथ में मोबाइल नंबर को लिंक जरूर करवा के रखें, क्योंकि जब आधार ऑथेंटिकेशन होगा तो ओटीपी आएगा और ओटीपी एंटर करने के बाद ही आपको ECHS इम्पैनल हॉस्पिटल में इलाज मिल सकेगा। तो यहाँ 15 जानकारियाँ जो मैंने आपको बताई वो आपके ECHS और Fixed Medical Allowance से जुड़ी थी। अब हम बात करेंगे पेंशन रिलेटेड इश्यूज, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है आप सबके लिए। तो सबसे पहला पॉइंट है कि keep note of your PPO number and always give your particulars like rank, group, qualifying service and date of birth in case of any query. यानी आपका जो पीपीओ नंबर है वो उसकी पूरी जानकारी आपके पास में होनी चाहिए, लेकिन यदि आपको कोई पूछता है तो आप अपना रैंक, ग्रुप, क्वालिफाइंग सर्विस और डेट ऑफ बर्थ बता सकते हैं। इसके अलावा ज़्यादा जानकारी आप शेयर ना करें। Always keep your pension account jointly with your spouse either or survive basis, यानी जो आपका पेंशन अकाउंट है वो हमेशा जॉइंट अकाउंट होना चाहिए, आपकी नॉमिनी के साथ में जॉइंट होना चाहिए और उसको आप आइदर और सर्वाइव जो भी है ऑपरेटिव मेथड में रखना चाहिए। All फैमिली पेंशनर्स must give nomination to their bank account for their pension accounts. जितने भी फैमिली पेंशनर्स है उनको चाहिए कि अपनी बैंक में जाके अपने पेंशन अकाउंट के साथ में नॉमिनेशन को ऐड करवाएं। Next, update your passbook entries regularly, keep a copy of Sparsh pension slip every month. आपकी जो पेंशन खाते की बैंक अकाउंट पासबुक है उसको रेगुलरली आपको अपडेट करवाते रहना चाहिए। साथ ही साथ जो स्पर्श की पेंशन स्लिप है वो स्पर्श में अपलोड होती है, उसको जरूर प्रिंट करके अपने पास में रखते रहें। Link your Aadhaar number and PAN number with your pension account and Sparsh must. आपका जो पेंशन अकाउंट है उसके साथ में आपका आधार नंबर और पैन नंबर लिंक होना बहुत ही ज़रूरी है और यही कार्रवाई स्पर्श में भी होनी चाहिए। आल्सो सेंड पीडीएफ कॉपी और हार्ड कॉपी और your Aadhaar card online to record office oblique naval pension oblique air force record office to link and seek email confirmation. यानी ये जो दोनों डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड और पैन कार्ड अपने अपने रिकॉर्ड ऑफिस को भी भेजना चाहिए। Name and date of birth of your spouse in the PPO and in the bank account must be same. ये बार बार जानकारी दी जा रही है कि आपके पत्नी की, स्पाउस की डेट ऑफ बर्थ और नाम पीपीओ में, आधार कार्ड में, पैन कार्ड में और बैंक अकाउंट में बिल्कुल मैच करना चाहिए। You may update your nomination on Sparsh portal easily. Sparsh में भी आपको अपना एलटीए नॉमिनी और नॉमिनेशन है जो अपडेट करना बहुत ही ज़रूरी है। मोस्टली 80% स्पर्श पेंशनर्स का नॉमिनेशन स्पर्श में अपडेट नहीं पाया गया है, इसलिए लॉगिन करके और अपने नॉमिनी की पूरी जानकारी वहां पे अपडेट करना जरूरी है।
If your and your spouse date of birth is not with your bank, please submit your school certificate, Aadhaar card, PAN card, voter ID to the bank और Sparsh for recording your date of birth through Zila Sainik board for Sparsh. यानी पेंशन आप बैंक से ले रहे हैं चाहे स्पर्श से ले रहे हैं, आपकी जो जन्म तारीख और आपका नाम बिल्कुल सही तरीके से बैंक अकाउंट और स्पर्श में अपडेट होना चाहिए। यदि नहीं है तो रेक्टिफाई करवा के सही से अपडेट करवा लें। Don't forget to give life certificate to the bank और Sparsh in November every year. Bank में हर साल नवंबर में देना होता है। सीनियर सिटीजन को अक्टूबर से ही सुविधा दी गई है। स्पर्श में आपको जिस महीने में आपने लास्ट ईयर सबमिट किया उसी महीने में नेक्स्ट ईयर आपको सबमिट करना है। लाइफ सर्टिफिकेट देना नहीं भूलें। अब बात करेंगे 1 अप्रैल 1985 से पहले आए पेंशनर्स की। Must make sure that their spouse name is there for family pension. If not, apply for endorsement of family pension immediately through Zila Sainik board to your record office. 1 अप्रैल 1985 से जो पहले पेंशनर आए हुए हैं उनके पीपीओ में वाइफ का नाम और डेट ऑफ बर्थ एंटर नहीं होता है, तो उनको चाहिए कि उस पीपीओ को जॉइंटली नोटिफाई करवाएं। इसके लिए जिला सैनिक बोर्ड में जाएं और जिला सैनिक बोर्ड के जरिए रिक्वेस्ट रिकॉर्ड को भिजवाएं। रिकॉर्ड पीओआर में जॉइंट नोटिफिकेशन करवाएगा। All pre first April 95 pensioners who don't have pension book और PPO copy please apply to bank and get a copy. यानी 1 अप्रैल 1985 से पहले पेंशनर्स जिनके पास में पेंशन बुक यानी डिस्चार्ज बुक या पीपीओ नहीं है तो वो अपने बैंक में जाएं और अप्लाई करें, साथ ही साथ रिकॉर्ड ऑफिस को भी लिखें और सभी पेंशनर्स के पास में डिस्चार्ज बुक और पेंशन पेमेंट ऑर्डर की कॉपी होनी चाहिए। If a pensioner dies before the age of 67, his spouse should get the same pension as her husband from the date of death till the deceased attain age of 67 year or for 7 year, whichever falls early. This is known as enhanced rate of family pension. हालांकि इस बात के बारे में सबको पता है कि कोई सर्विस पेंशनर किसी की डेथ हो जाए तो 67 ईयर और 7 ईयर जो भी पहले हो उस ड्यूरेशन तक जो फैमिली पेंशनर हैं उनको enhanced rate of family pension मिलेगी, यानी वही पेंशन मिलती रहेगी जो सर्विस पेंशनर को मिलती थी। The pensioners who completed 80 years of age are eligible to get 20% increase in their basic pension as additional pension. If you are not getting, you have to follow up with the bank with the proof of date of birth. This additional quantum of pension is proposed to be applicable from the age of 65 years, but it will take some time to get approval of Ministry of Finance.
जो भी पेंशनर्स है जिनकी 80 साल उम्र पूरी हो चुकी है, उनको अपने बैंक और स्पर्श में संपर्क करना चाहिए कि मुझे 20 परसेंट एडिशनल पेंशन दी जाए। और हाँ, इस 20 परसेंट एडिशनल पेंशन भी, पेंशन के ऊपर भी डियरनेस रिलीफ लागू है। अब एक प्रपोजल चल रहा है कि ये एडिशनल पेंशन 65 ईयर एज से शुरू की जाए, लेकिन ये अभी तक मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में पेंडिंग है और जब अप्रूवल मिल, मिलेगा तो ये पेंशनर्स के लिए बड़ी खुशी की बात होगी। EPF pension in addition to defence pension, family pension allowed with effect from 27 July 2001 for applicable re-employed ex-servicemen. पहले दो पेंशन का नियम नहीं था, लेकिन 27 जुलाई 2001 के बाद में यदि कोई एक्स सर्विसमैन री एम्प्लॉय होने के बाद दूसरी पेंशन अर्न करता है तो दोनों पेंशन फैमिली पेंशनर्स को मिलेगी। Ex serviceman can draw two pension separately without any ceiling with effect from first January 1996, यानी 27 जुलाई 2001 ईपीएफ पेंशन के लिए और 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे के बाद दो पेंशन अर्न कर सकता है। यदि तीन पेंशन का हकदार है तो तीन पेंशन भी अर्न कर सकता है एक एक्स सर्विसमैन, और इसी प्रकार फैमिली पेंशनर भी। DA for re-employed ex serviceman is admissible on both pension with same condition with effect from 18 July 1997, यानी 18 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद यदि कोई पेंशनर दो पेंशन अर्न करता है तो उसको दोनों पेंशन के ऊपर डियरनेस रिलीफ मिलेगा। इसमें कुछ कंडीशन है, क्लास वन गजेटेड ऑफिसर को छोड़ के यदि वो री एम्प्लॉय होते हैं तो किसी एक पेंशन के ऊपर उनको डियरनेस रिलीफ मिलेगा। Those who are getting their pay fixed with protection of last pay drawn in armed forces are not eligible for dearness relief on pension. All re-employed commissioned officers are not eligible to get dearness relief on pension. यानी दो नियम है, एक तो जितने भी अधिकारी हैं यदि वो री एम्प्लॉय होते हैं तो पेंशन, एक पेंशन पे उनको डियरनेस रिलीफ नहीं मिलेगा, और यदि वो सैलरी ले रहे होते हैं तो पेंशन पे डियरनेस रिलीफ नहीं मिलेगा, सैलरी के ऊपर डियरनेस अलाउंस मिलेगा। इसी प्रकार दूसरा है कि कोई एक्स सर्विसमैन पे प्रोटेक्शन लेता है लास्ट पे ड्रॉन का, तो उनको भी डियरनेस रिलीफ पेंशन पे नहीं मिलेगा, उनको सैलरी के ऊपर डियरनेस अलाउंस मिलेगा। बात करें dearness allowance is admissible to re to employed family pensioners without any condition with effect from 18 July 1997। Dual family pension is applicable to family of re-employed ex-servicemen if eligible otherwise. यानी कोई फैमिली पेंशनर है, यदि वो री एम्प्लॉय होते हैं कहीं पे सरकारी संस्था में, केंद्र सरकार, राज्य सरकार या पीएसयू या ऑटोनोमस बॉडी में, तो उनको पेंशन के ऊपर डीआर तो मिलेगा ही, साथ ही साथ जो सैलरी मिलेगी उसके ऊपर भी डीए मिलेगा। इसके बाद यदि दो फैमिली पेंशन लागू है तो दोनों फैमिली पेंशन मिलेगी और दोनों फैमिली पेंशन के ऊपर डियरनेस रिलीफ भी मिलेगा। ये नियम 18 जुलाई उन्नीस को आया था। बात करें मिनिमम ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन सातवें पे कमीशन के अनुसार नौ हजार रुपये प्लस डियरनेस रिलीफ है। ये एक जनवरी 2016 से लागू है। इसी प्रकार मिनिमम स्पेशल फैमिली पेंशन सातवें पे कमीशन में एक जनवरी 2016 से सत्रह हजार नौ सौ नब्बे रुपये लागू है। Compensation for delayed payment of pension और arrears to be paid with effect from first October 2008, यानी एक अक्टूबर 2008 के बाद ये नियम आया कि किसी को यदि पेंशन में पेमेंट करने में देरी की जाती है तो उसके ऊपर पेनल इंटरेस्ट यानी कंपेंसेशन भी दिया जाएगा। Improvement in pension for other ranks and JCOs as per CDA circular 430 with effect from first July 2009। ये पेंशन में इंप्रूवमेंट का नियम आया था जो 1 जुलाई 2009 से लागू है। Additional pension is payable after 80 years on both the pension pensions if any one drawing two pension. तो जो एडिशनल पेंशन का नियम है कि यदि एक से ज़्यादा भी कोई पेंशन ड्रा कर रहा है, कोई सर्विंग सोल्जर है जो अपनी रेगुलर आर्मी एयरफोर्स नेवी की और उसके बाद डीएससी में री एम्प्लॉय होता है, तो दोनों के ऊपर एडिशनल पेंशन मिलेगी 20% और दोनों के ऊपर डियरनेस रिलीफ भी मिलेगा। Additional pension is applicable for war injury pension और Disability pension और liberalised family pension and special family pension, यानी सभी प्रकार की जो पेंशन है एक एक्स सर्विसमैन और फैमिली पेंशनर को लागू होती है, उसके ऊपर यदि वो एडिशनल पेंशन का हकदार है तो सभी के ऊपर एडिशनल पेंशन मिलेगी। Joint notification of family pension was introduced from first March 1985। Those who don't have joint notification for family pension they have to apply immediately. जो एक्स सर्विसमैन है 1 मार्च 1985 से पहले आए थे तो उस समय ऐसा कोई प्रावधान नहीं था कि पीपीओ में वाइफ का नाम भी लिखा जाए, डेट ऑफ बर्थ भी लिखा जाए, लेकिन 1 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे के बाद में जो आए उनके लिए ये नियम लागू कर दिया गया था। तो 1 मार्च उन्नीस सौ पिचासी से पहले जो आए हैं वो भी अपना जॉइंट नोटिफिकेशन करवाएं और 1 मार्च उन्नीस सौ पिचासी के बाद में जो आए हैं वो भी चेक करें कि उनके पीपीओ में वाइफ का नाम और डेट ऑफ बर्थ है या नहीं, और यदि नहीं है तो करवाएं, यदि है तो चेक करें कि डेट ऑफ बर्थ और नाम सही होना चाहिए।
39 नंबर पॉइंट है, बस थोड़ा सा समय और लगेगा और आप जो पेशेंस के साथ में इस पूरे वीडियो को देख रहे हैं ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। Dual family pension is payable from 24 September 2012 as per CDA circular 504 dated 17 January 2013. The families of ex-servicemen who were driving two pensions and died before 24 September 2012 were denied dual family pension at that time. As per CDA circular 504, they are eligible for two family pensions. यानी CDA ने 504 सर्कुलर जारी किया, उसके अनुसार जो ड्यूल फैमिली पेंशन है वो फैमिली पेंशनर को लागू है। यदि किसी की डेथ हो चुकी है, नहीं मिली है, तो वो फैमिली पेंशन के हकदार है, यानी उनके जो भी नेक्स्ट ऑफ किन है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करेंगे Disability pension की एप्लीकेबिलिटी के ऊपर। दोस्तों 1 जुलाई 2009 से जो ब्रॉड बैंडिंग कंसेप्ट है वो कंसेप्ट आ चुका था। तो ब्रॉड बैंडिंग क्या होती है, परसेंटेज का ब्रॉड बैंड किया जाता है और ये डिसेबिलिटी और वार इंजरी पेंशनर्स के लिए लागू है। Shall be extended to armed forces pensioners who were invalided out of service prior to 1 January 1996 and are in receipt of disability और war injury pension as on 1 July 2009। यानी 1 जनवरी 1996 से जो पहले आए तो उनके लिए भी एप्लीकेबल हो गया। जो 1 जुलाई 2019 के दिन डिसेबिलिटी और वार इंजरी पेंशन ले रहे थे उनको ब्रॉड बैंडिंग का फायदा मिलेगा। Broad banding for all pensioners is applicable with effect from 1 January 2016 circular 596 और ये ब्रॉड बैंडिंग 1 जनवरी 2016 से सभी पेंशनर्स के लिए लागू कर दी गई थी। Liberalised family pension came into existence from 1 February 1972. The liberalised family pension is a monthly pension given to the families of personnel who die in war, warlike operation, counter insurgency operation और encounters with terrorist. It is equal to the last reckonable amount emoluments of the deceased. यानी लिबरलाइज फैमिली पेंशन क्या है कि जितनी सैलरी जवान को मिल रही थी उतनी ही पेंशन मिलेगी। और इसके लिए सिचुएशन ने आपको बता दिया कि एक्टिव वार के दौरान या काउंटर इंसर्जेंसी एरिया में उसकी टेररिस्ट लड़ते समय डेथ हुई हो तो उसके जो नेक्स्ट ऑफ किन है फैमिली पेंशनर है उनको फुल पेंशन मिलेगी। The liberalise family pension was introduced on January 1 1972 for all war injured और deceased personnel who were invalidate out of service और died in an international war, war like operation और बॉर्डर स्क्रीमिश सिंस 1947-48। तो लिबरलाइज फैमिली पेंशन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। किसी सैनिक को यदि सेना से आईएमबी आउट किया है तो भी उसकी सैलरी के बराबर लिबरलाइज फैमिली पेंशन मिलेगी। और यदि उस जवान की डेथ हो चुकी है, शहीद हो चुके हैं, तो जो भी फैमिली पेंशनर है उनको भी सैलरी के बराबर ही पेंशन दी जाती है। Next, after introduction of guide to medical officer 2023, those who have been disabled and disability recorded और reported before September 23 are not to be covered under guide to medical officer 2023 as per clarification और frequently asked question published by defence ministry on 4 October 23 in their official website. अब यहाँ पे एक बड़ा पेंच आया है, सितंबर 2023 में गाइड टू मेडिकल अफसर आ गए, नया नियम आ गया। इस नियम के आने के बाद में सितंबर 2023 के बाद में जिन किसी को डिसेबिलिटी हुई है या पेंशन आउट हो रहे हैं तो उनके डिसेबिलिटी परसेंटेज को रिड्यूस किया जा रहा है। लेकिन ये नियम सितंबर 2023 से पहले आ चुके जवानों के ऊपर लागू नहीं होता है। यदि उनको डिनाई किया जाता है तो वो अपनी कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। ये एमओडी का एक नया नियम हाल ही में आया है। नेक्स्ट पॉइंट है, if you are having disabled children, unmarried daughters, widow daughters, you must apply for part two order for pension benefit on later dates. यानी किसी एक्स सर्विसमैन के बच्चे डिसेबल्ड है या अनमेरिड डॉटर्स है या विडो डॉटर्स है तो उनका पार्ट ऑर्डर होना जरूरी है, क्योंकि उनको कई बेनिफिट सरकार देती है और एक्स सर्विसमैन के ना रहने के बाद उनको आजीवन पेंशन भी मिलती है। तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि उनका बर्थ का पार्ट ऑर्डर होना जरूरी है। यदि हैंडीकैप्ड है तो हैंडीकैप्ड का पार्ट ऑर्डर होना भी जरूरी है। Next, always check your pension with your rank, group, qualifying service and date of birth. अपनी पेंशन को चेक करें। OROP table published by department of ex serviceman welfare must be checked. OROP 1 और OROP 2 की टेबल अपने पास में रखें। जब आगे भी रिवीजन होगा तो उनकी भी टेबल अपने पास में रखें और उसके अनुसार अपनी पेंशन को चेक जरूर करें। नेक्स्ट, अब कई तरीके के फाइनेंशियल असिस्टेंस केंद्रीय सैनिक बोर्ड द्वारा जवानों को, उनके परिवार वालों को, उनके बच्चों को दिए जाते हैं। Apply for financial assistance for disabled children from Kendriya Sainik board if you are not getting from anywhere. Some other welfare grants also available with Kendriya Sainik Board. Just follow the details available in the official website of Kendriya Sainik Board and apply it. जैसे कि सबसे कॉमन है फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर एजुकेशन, जिसे हम चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस कहते हैं, उसका नाम केंद्रीय सैनिक बोर्ड में फाइनेंशियल असिस्टेंस है। तो एक हज़ार रुपये एक बच्चे को एक महीने के लिए, एक बच्चे को पूरे साल में बारह हज़ार और दो बच्चों के लिए चौबीस हज़ार रुपये केंद्रीय सैनिक बोर्ड चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के नाम पे एक्स सर्विसमैन को देता है, up to O R rank. JCO include नहीं है, हवलदार रैंक तक ही मिलता है।
If you have lost your ex serviceman ID card, you have to apply for duplicate from Zila Sainik board. Online application is also feasible through Kendriya Sainik board website. Online application काम करे या ना करे, आप जिला सैनिक बोर्ड में फिजिकली विजिट कर सकते हैं। जिनके पास अभी तक एक्स सर्विसमैन आईडी कार्ड नहीं है, आईडी कार्ड बनवा सकते हैं, अपने डिपेंडेंट का भी बना सकते हैं, पत्नी का भी बना सकते हैं। यदि आपका आई कार्ड गुम हो जाए तो आप एफआईआर करवाएं और डुप्लीकेट आई कार्ड भी ले सकते हैं। Your full date of birth must be recorded in your Aadhaar card. Your mobile number also to be linked to your Aadhaar card. Visit Aadhaar permanent enrolment centre for any change. Nowadays banks are also interested to be Aadhaar enrolment centre. Aadhaar card में हर एक जानकारी अपडेट होना जरूरी है। आपकी पेंशन डाटा के अनुसार आधार में जानकारियां होनी चाहिए और आधार के साथ में मोबाइल नंबर लिंक होना भी बहुत ज़रूरी है। यदि आपका मोबाइल नंबर गुम हो जाता है या ब्लॉक हो जाता है या बंद हो जाता है तो नया मोबाइल नंबर अपडेट करवाएं। इसके लिए आप पोस्ट ऑफिस, बैंक और आधार सेंटर में जा सकते हैं। ADLR यानी assured decent last rite scheme, एक एक्स सर्विसमैन की डेथ होने के बाद सम्मान के तौर पर फ्यूनरल ग्रांट दस हज़ार रुपये ऑन द स्पॉट दिया जाता है। ये 8 जुलाई 2016 को स्कीम आई। जो भी डिपेंडेंट कैंटीन है और जिला सैनिक बोर्ड है उनके द्वारा पाँच हज़ार रुपये और कैंटीन द्वारा दस हज़ार रुपये फ्यूनरल ग्रांट दिया जाता है। On demise of an ex serviceman it can be claimed, यानी दस हज़ार रुपये कैंटीन से और जिला सैनिक बोर्ड भी पाँच हज़ार रुपये देते हैं। Next, dignified last rites grant from army, navy, air force headquarters amount differs. ये अमाउंट जो दस हज़ार रुपये वो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का अलग अलग हो सकता है, लेकिन कम से कम दस हज़ार रुपया है। अब एक है प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम, बच्चों को मिलती है छत्तीस हज़ार रुपये और तीस हज़ार रुपये सालाना मिलती है। You may get P M S S scholarship amount from Kendriya Sainik board for your wards studying in technical degree course, that is medical, engineering, paramedical और मैनेजमेंट। जो बच्चे प्रोफेशनल कोर्स करते हैं उनको केंद्रीय सैनिक बोर्ड द्वारा प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम दी जाती है और इसका फायदा हर एक पूर्व सैनिक को जरूर उठाना चाहिए। Children education grants for up to class twelfth is admissible for all N C O oblique O R ex serviceman, जो मैंने पहले बताया केंद्रीय सैनिक बोर्ड से मिलता है। बारहवीं क्लास तक एक बच्चे को एक हज़ार रुपये पर मंथ और साल के बारह और दो बच्चों को चौबीस हज़ार रुपये। Many welfare grants and self employment schemes available for ex serviceman through Kendriya Sainik board. Details available at Kendriya Sainik board की वेबसाइट पे आप जाके देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे कैंटीन, CSD कैंटीन की जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसके बारे में।
Your CSD card is valid for ten years. If your card issued ten year ago, no it should be replaced. You may apply for new card, no to replace it. Forms available at CSD concerned you visit nearby. यानी आपका कार्ड 10 साल से पहले बना हुआ है तो आपका बंद हो चुका होगा। यदि आपका कार्ड को बने हुए 10 साल होने वाले हैं तो भी बंद हो जाएगा। इसलिए आपको पहले ही अपने कार्ड को रिप्लेस करने के लिए एप्लीकेशन अपने नज़दीकी कैंटीन में दे देनी चाहिए। Yearly renewal of CSD card is now discontinued. पहले हर साल अपने कार्ड को रिन्यू करवाना होता था, अब वो डिसकंटिन्यू हो चुका है। FD items can be purchased online. जो अगेंस्ट फर्म डिमांड आइटम्स है, जैसे कि कार है, टू व्हीलर है, वॉशिंग मशीन है, फ्रिज है, ये सब आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। फाइनली हम बात करेंगे वन रैंक वन पेंशन की जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो। OROP revision 1 and 2 has already been released and benefit extended to all eligible pensioners with effect from July 2014 and July 2019 respectively. यानी OROP के बारे में सबको पता है कि OROP 1 and OROP 2 implement हो चुका है और OROP 3 जुलाई 24 से लागू होने जा रहा है। Your new pension table of OROP 3 will be prepared on the basis of the average of pension drawn by the pensioners till the cutoff date of July 24 or an earlier date as may be convenient. It is expected that this time increase in pension of JCOR may be more than the previous two revisions. सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है कि 2023 की जो पेंशन है उसका एवरेज लिया जाएगा और OROP 3 में JCOR की पेंशन OROP 1 और OROP 2 की कंपैरिजन में ज़्यादा बढ़ेगी। अब बात करेंगे हम PAYFIXATION of re employed ex serviceman. कई हमारे भूतपूर्व सैनिक है जो सेना की नौकरी से रिटायरमेंट आने के बाद में री एम्प्लॉय हो जाते हैं केंद्र सरकार या राज्य सरकार में। उनके लिए कुछ नियम है, जैसे कि re employed ex serviceman belongs to commissioned officers category are eligible to get PAYFIXATION as per last pay drawn CCS fixation of pay of re employed pensioners rules 1986। इसके अनुसार जितने भी गजेटेड अफसर है वो री एम्प्लॉय होते हैं तो उनको पे फिक्सेशन का लाभ मिलेगा। Re-employed ex-serviceman belongs to JCOR category are not eligible to get their pay fixed at the last pay drawn like commission officers. मतलब अधिकारियों को मिलेगा लेकिन जेसीओ जवानों को यह फायदा नहीं मिलेगा। कुछ जैसे बैंक है वहां पे इनको लाभ मिलता है। They will be allowed to draw pay as per the pay applicable to fresher recruit for the re employed civil post. दोबारा जहां नौकरी लगेंगे वहां पे जो पे होगी वो इनिशियल से स्टार्ट होगी, लेकिन बैंकों में पे रोटेशन का लाभ दिया जाता है जेसीओ ओआर को भी।
The discrimination has been accepted and agreed by the DOPT and accordingly they have drafted an uniform methodology of PAYFIXATION which will be applicable to all ranks, but the same has been turned down by Ministry of Finance, stating that if such benefits is applicable to JCOR they will be given undue advantage. यानी यहाँ पे भेदभाव निकल के आया है। अधिकारियों को PAYFIXATION का लाभ दिया जाता है लेकिन जेसीओआर को नहीं दिया जाता है। जब जेसीओआर का मुद्दा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में पहुंचा तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने कहा कि यदि इनको PAYFIXATION, फिक्सेशन का लाभ दिया जाता है जेसीओआर को, तो ये उनको बिना लागू दिया गया एक एडवांटेज होगा, लाभ होगा, इसलिए हम इस मुद्दे को रिजेक्ट कर दें, रिजेक्ट करते हैं। The matter has been taken up by the Air Ex Serviceman Association for a fruitful result so that Ministry of Finance may enable to understand the actual disparity and discrimination is continued in the name of democracy or policy implementation in the independent India. We are hopeful that the legitimate rights will be allowed by the government in near future. PAYFIXATION में जो एनोमली है उसके बारे में कहा जा रहा है कि लोकतांत्रिक सरकार में, लोकतंत्र में इस प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए और हम आशा करते हैं कि आने वाले समय में सरकार जेसीओआर और अधिकारियों के बीच में जो PAYFIXATION का एक विरोधाभास है, एक विसंगति है, एक भेदभाव है, उसको भी सरकार दूर करेगी। तो इस प्रकार कुल मिला के मैंने 62 पॉइंट इस वीडियो के जरिए समझाने की कोशिश की। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसको सभी एक्स सर्विसमैन के साथ में शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि 1947 से लेके 2014, 2024 तक जितने भी आपके लिए नियम एप्लीकेबल है उन सबको इस वीडियो के जरिए मैंने कवर किया है। Thanks for watching the complete video. इस वीडियो में इतना ही साथियों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।